haryana में आए दिन ज़मीनी विवाद देखने को सामने आते रहते हैं। आप सभी को पता है haryana में आए दिन किस तरीके से जो है मामले निकल के सामने आते हैं। एक ऐसी ही घटना कल देखने को सामने आई। रोहतक के कलानौर के गांव बलियाली में सरेआम जो है लड़के ने अपने पिता को कसी से काट दिया। पिता बोल रहा था कि खेत में काम कर लो और इस बात को लेकर के कहा सुनी हुई और उसके बाद उसके बड़े बेटे ने पिता को कसी से काट दिया और वहां से फरार हो गया। आस पड़ोस के लोगों ने जब डायल एक सौ बारह की टीम वहां पर बुलाई तो आस पड़ोस के लोग वहीं पर पहुंचे और डायल एक सौ बारह की टीम पहुंची और उसके बाद वहां पर फोरेंसिक टीम पहुंची और डेड बॉडी को जो है पीजीआई में ले जाया गया और उसका पोस्टमार्टम किया गया। जो मृतक है उसकी उम्र लगभग साठ, साठ साल बताई जा रही है और पिता और उनके दोनों के बीच काम को लेकर लगातार झगड़ा होता रहता था। खेत में एक छोटी सी कहासुनी को लेकर उसने अपने पिता पर कसी फेंक दी और पिता उनका मुंधा मुंह पड़ गया और मौके पर वहीं पर मौत हो गई और बेटा वहां से फरार हो गया। ये इस समय की जो दर्दनाक घटना है कलानौर के बलियाली गांव से निकल के सामने आई है। आए दिन haryana में ज़मीनी विवाद को लेकर के मामले निकल के सामने आते रहते हैं और पुलिस प्राथमिक चिकित्सा के बाद जांच पड़ताल शुरू कर दी है। पोस्टमार्टम करके पंचनामा करके डेड बॉडी को पीजीआई में रखा गया है। इस समय की ये तस्वीरें जो है बलियाली गांव से निकल के सामने आई हैं। मृतक की उम्र जो है साठ साल बताई जा रही है और जो आरोपी था वह उसका बड़ा लड़का बताया जा रहा है। बताया ये जा रहा है कि आए दिन खेत के काम को लेकर के उन दोनों के बीच कहा सुनी हो, होती रहती थी। उस दिन भी सुबह जब वे दोनों खेत में काम करने के लिए गए तो पिता ने उसको काम के लिए कहा और छोटी सी बात पर कहा सुनी हो गई। उसके बाद उस लड़के ने अपने पिता की ओर कसी फेंक दी और वो वहीं पर मौके पर उनकी मृत्यु हो गई। ये खबर जो है haryana के रोहतक के कलानौर क्षेत्र के गांव बलियाली से निकल के सामने आई है। haryana में आए दिन ऐसे ऐसे मामले निकल के सामने आते रहते हैं। आप हमारे चैनल के माध्यम से देखते हैं। ये दर्दनाक जो मामला है बहुत ही दिल दहला देने वाला मामला निकल के ये सामने आया है। आपकी क्या कुछ राय है? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए ज़रूर देना। क्या haryana किस दिशा में जा रहा है और जो बात बैठकर हो सकती थी वो किस तरीके से जान देकर जो है हुई है, तो इस समय ये खबर आपके साथ साझा करनी ज़रूरी थी। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स के ज़रिए हमें दे सकते हैं।